हलो फ्रेंड्स राधे राधे आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है कैसे हैं आप मुझे मीरे कि आप बिल्कुल ठीक होंगे तो अभी देखिए सुबह के बच गया है साड़े नौ और बच्च चले गया है इसकूल वैसे बच्चे तो साड़े छे बजे ही चल ले रही हूँ अभी मैं चाय मतपी लेती हूँ क्यों नहां के आने के बाद मुझे चाय चाहिए होता है तो उसके बाद बनाओंगी लंच बच्चे भी अभी आ जाएंगे थोड़ी देर में तो मैं चाय गर्म कर लेती हूँ फिर मिलती हूँ आप लोग से हलो फ्रेंड्स रादे रादे आप सभी का मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है और कैसे हैं आप मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे तो अभी देखिए सुबह की बज रहे हैं साधी 9 या 10 बज रहे हैं घड़ी में आप देख सकते हो पर घड़ी में उतना साफ दिखाई नहीं दे रहा है और मैं आ गई हूँ सब्जी कटकरने घर में सब्जी नहीं थी अजबन गये थे सब्जी लेने के लिए पर थोड़ा सा परवर था और आलू तो मैंने सोचा कि लाव आज परवर आलू की सब्जी बना देती हूँ क्यूंकि और सब्जी तो घर में बस दो चार परवर थे और आलू था तो क्योंकि लेट भी हो रहा था मुझे भी कहीं जाना था तो मैंने सोचा कि चलो जो ही है वही बना देती हूं फिर थोड़ा सा रात को आलू का पराठा बनाया था उसका बैटर बच गया था तो मैंने सोचा उसकी टिकिया बना दूंगी और थोड़ा सा सबजी बना लेती हूं तभी देखे सबजी मैंने कट कर लिया है और इसे अच्छी तरीके से वास कर लेंगे मैं सबजीयों को दो बार वास करती हूं एक बार जब हजबन लेके आते हैं तब धुल के उसे सूख कर फ्रीज में लगाती हूं और दूसरा जब अच्छे से तब मैं इसमें डाल दूगी तेल मैं सरसो औल में ही सारा खाना बनाती हूं बस जो जैसे कि छानने फ्राइ करने वाला आइटम होता है वह सब रिफाइन में करती हूं आरे जी हो या कोई भी चीज हो तो मैं सरसो के तेल में ही बनाती हूँ तो मैंने सरसो का तेल जादा निकाल लिया था तो मैंने कर्चल में डाल दिया है दाल को तड़का लगाने के लिए कर्चल में ले लिया है और उसके बाद मैंने प्याज और परवल जो है एक साथ ही मैंने डा जो चीज खतम होता है वो तुरंट आजाता है पर ऐसा नहीं है जो जब खतम होगा तबा जाता है वो तभी डाल चीनी और बेसन खतम हो गया था तो हजबन दे के आए थे तभी देखिए मैं वही सारा लगा रही हूँ सारे डबो में मैं दाल अच्छे से मिक्स कर दूँगी और दाल मैं तूवर दाल और मसूर की दाल एक साथ मतलब मिक्स करके खाती हूँ ऐसे चना वगएरा का कभी बनाती हूँ तो ऐसे बना लेती हूँ नहीं तो ऐसे तूर दाल और मसूर की दाल मैं मिक्स कर लेती हूँ फिर यही दाल हमारे यहार डेली बनता है कभी-कभी मैं इसमें मूंग की दाल भी मिला लेती हूँ कभी-कभी डेली नहीं तो अभी देखे सारा दाल जो है मैंने पनी का जो दाल है प्लास्टिक का वो मैंने डाल दिया है डब्बे में और डबा फुल हो गया है मैं इसे भी लगा देती हूँ अब फिर बेशन को मैं भर लूँगी तो इधर मैं सबजी भी चला रहे थी क्योंकि सबजी मैंने चड़ा लिया था पुराने और नय बेशन को उसी डबे में डाल लूँगी फिर से और पुराने बेशन से मैं जो होता है ना बेशन का घोल बना लूँगी पकाउडी के लिए तब बेशन भी मैंने फुल कर दिया है रग दे रही हूँ इसे और हस्मेंट सबजी भी लेकर आया थे तो सबजी को मैंने धोगे एक साइट में रख दिया था सूखने के लिए ऐसे ही रख दिया था तो अभी देखे परवर और जो प्याज है वो भून गया है पूरा अच्छे तरीके से नहीं भूनना है हलका हलका ही बस भूनना है फिर मैंने डाल दिया है इसमें आलू और आ अच्छे से चला चला कर इसे तब तक पकाऊंगी जब तक आलू जो है वो सौफ्ट ना हो जाए जब आलू 80% कुक हो जाएगा तो मैं इसमें मिला दूंगी टमाटर लाश्ट में टमाटर इसलिए मैं डालती हूँ क्योंकि आलू जो है वो अगर पहले टमाटर डाल है और हल्दी पावडर डाल दूंगी और फ्रेंट्स में दिखा नहीं पाई आप लोगों को मैंने जीरा लेसुन और हरी मिर्च का मतलब पेश्ट तयार किया था सिलबटे पे मिक्सर में नहीं तो उसे भी मैंने इसमें डाला था पर मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी क्यो जब तक मैं घोल बना रही थी तब तक सबजी भी 80% तक आलू कुख हो गया था तो मैंने इसमें वही बताया आपको आगे तो आज का जो मेरा दिन रहाना पूरा जो है किचन में ही बीट गया जितना टाइम मैं घर पे थी मतलब साम को मैं निकली थी कहीं तो और यहां पे आपको सबजी दिखा रही हूं कि हसमें देखे क्या क्या लेकर के आये हैं आलू तो मैंने टो क्रीम लगा दिया है परवर अरवी टमाटर बोड़ा मतलब पालक का साग भिंडी लहसुन यह सब लेकर हस्मेंड आये थे तो धोकर मैंने पहले मतलब टोकरी में रखाय तो फिर यहां पे मैंने लगा दिया था कि अब फ्रीज साफ कर लोंगी तो इसको भी लगा दूँगी अब फ्रीज भी साफ कर ल है और रुपेज तो मेरा कुछ भी देखता है ना तो वह तुरंट साफ कर देता है तब देखिए हलका हलका मैंने हाथ बस फेर लिया है फ्रीज में उसके बाद मैं सारी सबजियों को लगा दूँगी टोकरी में मैं आप सभी को बता रहे थी आज का दिन मेरा पूरा दिन कीचन में ही बीद गया मतलब दो धाई बज गया मैं साड़े नौ बज़े से कीचन में आई थी और दो धाई कीचन में ही बज गया क्योंकि मैंने हलका फुलका जो डस्टिंग था वो भी किया बस ब्लॉग मैं बहुत जादा लंबा हो जाता तो बस थोड़ा सा फ्रीज का मैं आपको दिखा दे रही हूं कि फ्रीव को हलका हलका मैंने हाथ मतलब फेर लिया था डीप क्लीनिंग नहीं की है आज फिर सारी सबजीयों को मैं लगा देती हूं जितनी भी सबजीया हस्बें लेकर के आये थ बहुत मुस्किल से ही मैं रिकॉर्ड कर पाई हूं तो फ्रेंड्स आप सभी को ब्लॉक कैसा लगा अच्छा लगा होगा तो लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करिएगा साथ ही वेल आइकन प्रेस कर दीजेगा जिसे कि मैं जो भी न्यू वीडियो बनाओ उसके नौटि है बैटर और आलू का बैटर और बेसन का घोल तो मैंने उसे साइड में रख दिया है और अच्छी तरीके से चावल मैं वास कर लूँगी चावल भी चड़ा दूँगी क्योंकि जब तक मैं चावल को वास करने गई थी तो बारा बच गया था और बच्चों के स्कूल से आ और अभी मेरे बरतन भी वास हो गए हैं तो उसके बाद मैं च्छत पे आ गए थी आज मैं कपड़े डालना भूल गई थी डेली ऐसे ही नहानिक बाद तुरंट कपड़े डाल देती हूँ पर आज किचन में चली गई तो मतलब बिलकुल मैं भूल गई कि छत पे कपड़े डालने हैं तो अभी 12.12 हो रहा है और अब मैं कपड़े डालने आई हूँ पर धू आज का हमारा लन्च जो था वो था आलू पर वर की शबजी चावल दाल चटनी और आलू का टिकिया तो जब ऐसा कुछ आइटम बनता है ना तो बच्चे मेरे साथ ही खा लेते हैं बस यहीं तक था था थांक्स फार वाचिंग फ्रेंड्स